नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी अपडेट है अभी के हिसाब से। दोस्तों, अगर आप न्यूज़ पेपर पढ़ते होंगे दोस्तों तो आज के अखबार में आपने पढ़ा होगा, दैनिक भास्कर में एक खबर प्रकाशित हुई है कि पीएससी को विभागों ने नहीं दी खाली पदों की जानकारी, इसलिए 2019 जीरो ईयर। दोस्तों, कहने का मतलब है कि इस वर्ष 2019 में पीएससी, CGPSC की जो परीक्षाएं हैं वो आयोजित नहीं कराई जाएंगी। दोस्तों, उसका कारण क्या है हम जान लेते हैं, ठीक है। प्रदेश में नए आरक्षण फॉर्मूले के कारण इस साल पीएससी एक भी पद पर भर्ती नहीं कर पाएगा। भर्तियों के लिहाज से 2019 जीरो ईयर होने के कगार पर है, यानी डिप्टी कलेक्टर, डीएसपी से लेकर अन्य विभागों में परीक्षाओं की तैयारी कर रहे युवा एक साल पिछड़ जाएंगे। दोस्तों, ऐसी स्थिति आ गई है कि इस साल जो है परीक्षा नहीं ली जा पाएगी। इस कारण राज्यपाल से अपील की गई है कि इसमें हस्तक्षेप करें और भर्तियां और आवेदन जो है निकाली जाएं। दोस्तों, मामला ऐसा क्यों हुआ है? आरक्षण पर स्टे के कारण विभागों से भर्ती के लिए मांग पत्र भेजे नहीं जा रहे हैं। कुछ विभागों ने भेजे हैं, लेकिन उनमें आरक्षण फार्मूला पुराना अप्लाई होने से पीएससी ने उसे वापस भेज दिया है। हम सरकारी विभागों से बार बार आग्रह कर रहे हैं कि वे स्टे वैकेंट कराएं जिससे भर्ती हो सके, अन्यथा यह साल जीरो ईयर हो जाएगा। हम छब्बीस नवंबर को नोटिफाई नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, वो छब्बीस नवंबर को हर साल जो है CGPSC अपनी वैकेंट सीट निकालता है। CGPSC की ऑफिशियल जो वैकेंसी होती है वो उस दिन प्रकाशित की जाती है। लेकिन दोस्तों, अभी ऐसा मामला चल रहा है कि जो ओबीसी आरक्षण का जो विवाद चल रहा है हाई कोर्ट पे बढ़ाया, क्योंकि जो भी भर्तियाँ होनी हैं वो नए आरक्षण नियम के आधार पर जो होने वाली हैं, तो उसी का लेकर के अभी तक जो है सभी विभागों से जो खाली पद हैं उसकी सूची नहीं आई है। तो ऐसे में जो CGPSC है, जो अपना पीएससी का हमारा जो है संघ है, तो वो परीक्षा आयोजित कैसे करा सकता है? तो उसी को लेकर के दोस्तों ऐसा ये सब जो है जारी किया गया है। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं पीएससी की दोस्तों, तो आपके लिए बुरी खबर है। अभी समय है दोस्तों, देखा देखते हैं क्या होता है। हो सकता है कि पोस्ट निकाले जा, जा सकते हैं राज्यपाल की अपील के बाद। ठीक है दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे दोस्तों जरूर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।